Hi everyone, welcome back to health club. उम्मीद करता हूँ कि आप लोग स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को भुने हुए चने खाने के फ़ायदे के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ कि भुने हुए चने आपकी सेहत के लिए कितने फ़ायदेमंद होते हैं और इससे आपके शरीर को क्या-क्या लाभ होते हैं। आज मैं इन्हीं सब टॉपिक्स को क्लियर करूंगा और मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। भुने हुए चने में काफ़ी पोषक तत्व पाए जाते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। भुने हुए चने में प्रोटीन, नमी, कैल्शियम पाया जाता है और इसके साथ ही साथ आयरन पाया जाता है और भुना हुआ चना विटामिन से भरपूर होता है। तो अगर आप इसका सेवन करते हैं तो ये आपकी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। और आपने भुने हुए चने तो खाए ही होंगे। अगर आप इसको टेस्ट के लिए कभी-कभी खाते हैं तो आप इसे अपनी डाइट में डेली शामिल कर लीजिए, क्योंकि हो सकता है आप इसके फ़ायदों के बारे में ना जानते हों, इसलिए आप इसको कभी-कभी टेस्ट के लिए खाते हों। तो आज मैं उन्हीं सब फ़ायदों के बारे में बताऊंगा कि ये आपकी सेहत के लिए कितना फ़ायदेमंद है, तो आप इसे अपनी डाइट में डेली शामिल कर लेंगे। और भुने हुए चने को गरीबों का बादाम भी कहा जाता है, ये तो आप लोगों ने भी सुना ही होगा। और शायद आप लोगों के मन में भी सवाल उठता हो कि एक स्वस्थ आदमी को एक दिन में कितना चना खाना चाहिए। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा कि एक स्वस्थ आदमी को दिन में 50 से 60 ग्राम चने का सेवन ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए कई तरह से फ़ायदेमंद है। भुने हुए चने का सेवन करने से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता काफ़ी बढ़ती है। अगर आप रोज़ाना नाश्ते में या दोपहर में खाने से पहले 50 ग्राम भुने हुए चने का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर में रोग प्रतिरोधक की क्षमता काफ़ी बढ़ती है और ये आपको कई बीमारियों से लड़ने में काफ़ी मदद करता है। जैसे कि मौसम बदलता है तो देखिए अक्सर लोग काफ़ी बीमार पड़ जाते हैं, तो ये आपको उन सब परेशानियों से भी बताएगा कि अगर ठंडक है, गर्मी आ गई तो भी आप बीमार पड़ गए, या गर्मी के बाद ठंडक शुरू हुई तो आप बीमार पड़ गए। तो अगर आप भुने हुए चने का सेवन करते हैं तो इन सब में भी आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा और इसके साथ साथ ये मोटापा घटाने में भी काफ़ी मददगार साबित होता है। अगर आप या आपके परिवार में कोई भी मोटापे से ग्रस्त है, परेशान है उससे, तो भुने हुए चने खाना बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। भुने हुए चने खाने से आपको मोटापे की समस्या से काफ़ी राहत मिलती है और इसका सेवन करने से ये आपके शरीर में एक्स्ट्रा फैट को पिघलाने का काम करता है, जिस वजह से आपका मोटापा काफ़ी कम हो जाता है। और अगर आपको यूरिन से जुड़ी कोई भी प्रॉब्लम है, आप उससे परेशान हैं, तो भुने हुए चने के सेवन से आपको उसमें भी काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा। अगर आपको बार बार पेशाब आ रहा है, आप उस समस्या से काफ़ी परेशान हैं, तो आप गुड़ के साथ इसका सेवन करें, ये आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगा। और इसका सेवन करने से आप कुछ ही दिनों में देखेंगे कि आपको कितना फ़ायदा पहुंचा है और ये आपको कब्ज़ में भी काफ़ी राहत देता है। कब्ज़ के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। अगर आपको कब्ज़ की समस्या हो जाती है, आप उससे परेशान रहते हैं, तो डेली इसका सेवन ज़रूर करें, क्योंकि कब्ज़ शरीर में कई बीमारियों का कारण होता है। कब्ज़ होने पे आप दिन भर आलस सा महसूस करते हैं, आपका कुछ काम करने का मन नहीं करता है और आप परेशान रहते हैं, तो आप भुने हुए चने का सेवन डेली ज़रूर करें। ये आपकी कब्ज़ की समस्या से आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगा और ये आपकी पाचन शक्ति को बढ़ाने के लिए भी काफ़ी मददगार साबित होता है, क्योंकि चने के सेवन से पाचन शक्ति संतुलित रहती और ये आपके दिमाग को भी बढ़ाने का काम करता है और इससे आपका खून भी साफ होता है। अगर आपका खून साफ रहता है तो आपकी त्वचा पे काफ़ी निखार रहता है, आप काफ़ी अच्छा फील करते हैं, फ्रेश फील करते हैं, क्योंकि चने में फास्फोरस होता है जो हीमोग्लोबिन का लेवल बढ़ाता है और आपकी किडनी से एक्स्ट्रा साल्ट को भी निकालने का काम करता है।
और इसके साथ साथ ये डायबिटीज़ पेशेंट के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। भुने हुए चने का सेवन करने से आपको डायबिटीज़ में काफ़ी राहत मिल सकती है, क्योंकि भुना हुआ चना ग्लूकोज की मात्रा को सोख लेता है, जिससे आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में रहती है। और अगर आप डेली अपनी डाइट में इसको शामिल करते हैं तो ये आपके ब्लड शुगर का लेवल भी कम करता है। और इसके अलावा भुने हुए चने को रात को सोते समय चबाकर अगर आप खा लें और दूध पी लें तो ये आपके सांस की नली से भी अनेकों रोगों को दूर करने में कारगर साबित होता है। और अगर महिलाएं भी इसका सेवन करती हैं तो ये उनके हार्मोन के स्तर को काफ़ी कंट्रोल में रखता है और इसके साथ साथ ये एनीमिया की भी शिकायत को काफ़ी हद तक दूर करता है। और भुने हुए चने का सेवन करने से आपके ब्लड प्रेशर को भी काफ़ी कंट्रोल में रखता है। अगर आप ब्लड प्रेशर से परेशान हैं, आपका बीपी लो हो जाता है या हाई हो जाता है, तो इसका सेवन करने से आपको उसमें भी काफ़ी लाभ मिलेगा। और इसके साथ साथ ये आपके दिल के लिए भी बहुत ही फायदेमंद है। तो ये थे कुछ फ़ायदे भुने हुए चने का सेवन करने के। और अगर आप अपनी डाइट में डेली भुने हुए चने को शामिल करते हैं तो आपकी सेहत को काफ़ी फ़ायदा पहुंचेगा और आप अपने शरीर में एक अलग सा ही बदलाव महसूस करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Thank you.